देखिए, मैं आज आंवले के बारे में आपको बताऊँगी। यह एक औषधीय पौधा है। किसान इससे अच्छी आमदनी प्राप्त कर सकते हैं इसकी खेती करके, क्योंकि यह औषधीय पौधा होने के कारण काफ़ी मांग है, इसकी डिमांड काफ़ी बढ़ गई है। इससे विटामिन सी मिलता है पूरा, जो कि आँखों के लिए और शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। इससे विटामिन सी, बी और काफ़ी खनिज लवण मिलते हैं। इसके आंवले जो आते हैं, देखिए, यह आप देख रहे हैं, ये इमली की तरह से पत्ता है इसका, बिल्कुल इमली की तरह से ही चलता है। और देखिए, एक पत्ता इसका इधर से चलता है तो दूसरा उधर से चलता है, इस तरह से इसके पत्ते चलते हैं। और यह फल कहाँ लगता है तो देखिए, इसके पत्ते यहाँ पर ही डंडियों पर फल लगता है इसका, पूरे गुच्छों में फल आता है। इसके जो है फूल नवंबर, अक्टूबर नवंबर में आने लगते हैं फूल, और फल भी इसके अक्टूबर नवंबर में बनते हैं। इसके पर इतने फल आते हैं कि गुच्छों में लग जाता है पूरी तरह से। आप देख रहे हैं इसकी, और इसको ग्रो कैसे करते हैं तो देखिए, इसको डंडी से ग्रो करोगे तो अच्छा रहेगा। उसको जो है बीज से ग्रो करने में इसमें टाइम लगता है और जल्दी से तैयार नहीं होता, फल भी देर से आता है। लेकिन इसको डंडी से हम मानसून के मौसम में मिट्टी में लगा दें और यह ग्रो कर सकते हैं हम इस तरह से। आप देख रहे हैं कितना अच्छा यह बुशी पौधा हो रहा है और आराम से इसमें जो है फल आ जाएँगे। देखिए, इसमें अक्टूबर के एंड में फूल आना शुरू हो जाएगा और गुच्छों में फल लग जाएँगे। लेकिन मैं उस टाइम पे शायद यहाँ ना हूँ, इसलिए मैं वीडियो अभी बना के डाल रही हूँ। इसके पत्तों का भी पाउडर बनाया जाता है और उसको भी हम ले सकते हैं। यह पूरी इसके, इसके आंवले के जो है जूस भी पिया जाता है, इससे काफ़ी अच्छा लगता है। इसको आप चिकनी मिट्टी में ना लगाएं। इसको मिट्टी कैसी होनी चाहिए तो 40% जो है आप इसमें गार्डन की मिट्टी, 30% मोटी वाली बालू, 10% आप जो नीम की खली और 20% गोबर की खाद मिलाकर मिट्टी तैयार करें। यदि गमले में लगाया तो 24 इंच के गमले में आप लगा देंगे, फूल, फूल और फल दोनों आएगा, अच्छी तरह आएगा। ग्राफ्टिंग से भी इसे तैयार कर सकते हैं और गुट्टी बांध कर भी तैयार कर सकते हैं। इसकी आप डंडी देख रहे हैं कैसे एक जो है एक राख की तरह से रंग की होती है डंडी, इसका रंग ऐसा होता है और इसके पत्ते इमली की तरह से होते हैं।
इसके सूखे फलों से जो है, यदि हम इसके सूखे फलों का पाउडर बनाकर और बाल भी धोए जा सकते हैं। बालों के लिए बहुत ही उपयोगी है, आँखों के लिए भी यह बहुत उपयोगी है और पूरे शरीर में पेट के लिए भी यह बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। इसकी खेती कर किसान जो है काफ़ी अच्छा मुनाफा कर सकते हैं। इसका फल जो आता है चिकना गोल और हरे रंग का होता है। अंदर इसके गुठली जो निकलती है वह काफ़ी हार्ड होती है और उसी से इसका वही इसका बीज होता है, उसी को उससे पेड़ उगा सकते हैं। लेकिन सबसे आसान तरीका है कि कलम से उगा लीजिए, बहुत जल्दी फल भी देगा। अच्छे पेड़, अच्छे फल वाले पेड़ का आप कलम ले आएँ और लगा दें उसकी उसकी कलम से तैयार हुआ ग्राफ्टेड पौधा बहुत जल्दी फल देता है। इस तरह से आप इसकी जो है काफ़ी खेती भी कर सकते हैं और अधिक मुनाफा भी कर सक कमा सकते हैं, क्योंकि यह एक औषधीय पौधा है और यह खाने में जो है थोड़ा खट्टा लगता है, कसेला लगता है और यह इसका अचार भी बनाया जाता है, इसका जूस भी बनाते हैं और यह जेली वगैरह भी बनाते हैं। इसका पाउडर भी दवाइयों में, आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा काम आता है। वैसे तो इसकी बहुत सा पहले से ही, पुराने ज़माने से ही इसकी जो है काफ़ी चर्चा रही है, महर्षियों ने चर्चा की है, यह काफ़ी उपयोगी। इसे अमृता का पौधा भी कहते हैं और कल्प वृक्ष भी कहते हैं। इसकी पूजा भी होती है। कहते हैं कि कार्तिक के महीने में इसके नीचे यदि कोई भोजन करता है, बैठता है, इसकी पूजा करता है तो विशेष फल मिलता है इसका। यह भी मान्यता है इसकी। यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।